गाइस आप सभी लोगों को बहुत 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 thank you, क्योंकि कल मेरे चैनल पे कंप्लीट हो चुका है एक लाख सब्सक्राइबर। तो आज के इस वीडियो में मैं इस जर्नी में क्या-क्या फेस किया वो बताऊंगा, कैसे मैंने ज़ीरो से एक लाख तक का सफ़र कंप्लीट किया वो बताऊंगा। इसी के साथ साथ मैं कहाँ रहता हूँ, मेरा घर भी मैं आपको आज के इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग इस वीडियो को पूरा देखेंगे, आप लोगों को भी कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलेगा, कुछ मोटिवेशन मिलेगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी फ्री फायर की जर्नी कुछ इस तरीके से शुरू हुई। मेरे पास एक ओप्पो का वन जी बी रैम का फ़ोन था और मेरे भाई के पास टू जी बी रैम का फ़ोन था। वो फ्री फायर खेला करता था और मैं बस खिल्ली उड़ाया करता था हर एक बंदे का, जितने भी सारे लोग फ्री फायर खेलते हैं। तो एक दिन उसने क्या किया, मेरे फ़ोन में भी इंस्टॉल करने को कहा तो मैं इंस्टॉल कर लिया। एक दो गेम खेला तो फ़ोन बहुत ज़्यादा लैग कर रहा था और फ़ोन मेरे उस फ़ोन का बैटरी भी उतना अच्छा नहीं था, तो मैंने क्या किया, इंस्टॉल कर दिया। कुछ दिन बाद मैंने इस फोर जी बी रैम वाला फ़ोन खरीदा, जिससे मैं अब तक वीडियोस बनाता हूँ। तो उसको खरीदने के बाद मैं ये देखा कि डेढ़ जी बी इंटरनेट से मेरा कुछ नहीं होता, क्योंकि मैं छोटा मोटा इंटरनेट का काम भी किया करता था और दिन रात वीडियोस देखा करता था। तो शाम होते होते इंटरनेट पूरा ख़त्म हो जाता था। तब मैंने देखा जो भी सारे बंदे फ्री फायर खेलते हैं उनके पास काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट बच जाता है, क्योंकि टाइम भी पास हो जाता है और इंटरनेट भी उतना ज़्यादा नहीं लगता। बस इंटरनेट का अगर स्पीड हो तो आप लोग आराम से गेम खेल सकते हो। तो मैंने भी फ्री फायर इंस्टॉल किया। फ्री फायर इंस्टॉल करने के बाद काफ़ी सारे इवेंट्स आते थे और उन इवेंट्स को कंप्लीट करने के लिए मुझे यूट्यूब पे वीडियोस देखना पड़ता था। तो कुछ दिन देखने के बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ, अगर ये लोग इस वीडियो को बना सकते हैं तो मैं भी तो बना सकता हूँ। इस तरीके से मैंने अपनी YouTube Journey की शुरुआत की और 28 जनवरी 2020 को मैंने यूट्यूब पे पहला वीडियो डाला। उसके बाद एक दो एक दो करके डालता ही गया, डालता ही गया, डालता ही गया। हाँ, उनमें से सीखने में मुझे काफ़ी ज़्यादा समय लगा। शुरू में तो यही समझ में नहीं आता था कि यार क्या डालूँ, तो इधर उधर का वीडियोस में डाला करता था। सारे फ्री फायर के ही होते थे, लेकिन तब उतना समझ नहीं था, टाइटल भी लगाना नहीं आता था, यहाँ तक कि डिस्क्रिप्शन लिखना होता है ये भी नहीं पता होता था। टाइटल को कॉपी करके डिस्क्रिप्शन में लगाओ, फिर उस वीडियो को पब्लिश कर दो। ऐसा मैंने यूट्यूब वीडियो को डालना शुरू किया। फिर धीरे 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 मैं सीखता गया, एक दो वीडियोस वायरल भी होता गया। लेकिन पहली बार मेरे को धक्का वहाँ लगा जब मेरा चैनल शुरू ही हुआ था, बस ग्रो होना, थोड़ा सा ग्रो हो रहा था। तब मैंने क्या किया, एक टेक यूट्यूबर्स का वीडियो देखा कि वीडियो पे व्यूज़ कैसे लाए। तो मैंने क्या किया, उस पर देखा कि ये सारे टैग्स लगाना चाहिए तो आपका वीडियोस ज़्यादा वायरल होता है। तो मैंने उस यूट्यूबर्स का वीडियो देख के क्या किया, मेरे चैनल पे जो टैग्स होता है वो सारे टैग्स को मैंने चेंज कर दिया। जैसे टैग्स को चेंज किया उसके अगले दिन से मेरे चैनल फिर से डाउन हो गया। तो ये मेरे लाइफ की सबसे बड़ी गलती थी। और मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, अगर आप लोग एक यूट्यूबर हो, इस वीडियो को देख रहे हो, तो अगर आपको वीडियो सर्च में आ रहा है, थोड़ा भी सर्च में अगर आ रहा है, तो आप, आप लोग आपके चैनल के टैग्स को लेके कभी भी छेड़छाड़ मत करो, क्योंकि आपका चैनल एक बार उस टैग पे अगर सेट हो जाता है तब क्या होता है, हर एक वीडियो डालोगे थोड़ा बहुत सर्च पे आने लगता है। लेकिन चैनल के टैग को अगर आप लोग चलने के बाद फिर से डिस्टर्ब करोगे तो आपका चैनल फिर से डाउन हो जाएगा। तो मेरा चैनल फिर से डाउन हो गया। फिर मैंने रात भर सोता नहीं था, बहुत ज़्यादा टेंशन होता था, क्योंकि एक चीज़ चल रहा है वो अगर खट से ऐसे नीचे आ जाए तो आपको टेंशन तो होता ही है। तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन फील होता था, फिर भी मैं कितना भी डिप्रेशन हो मैं कभी भी यूट्यूब पे वीडियोस बनाना नहीं छोड़ा। फिर से मैंने क्या किया, फिर से मैंने टैग को लेकर रिसर्च किया। जितने भी सारे टैग्स मेरे दिमाग में थे कि पहले क्या टैग्स हुआ करता था, उन सारे टैग्स को मैंने फिर से लगाया। लगाने के बाद फिर से थोड़ा थोड़ा करके चलना शुरू। और पिछले साल आपको याद होगा फ्री फायर एशिया चैंपियनशिप चल रहा था, उस टाइम पे मेरे दो वीडियोस काफ़ी ज़्यादा वायरल हो गए थे। एक पे तो 400 के व्यूज़ तक आ गए थे। तो उस टाइम पे मेरे चैनल काफ़ी ज़्यादा ग्रो हो गया था, ऑलमोस्ट 80 के सब्सक्राइबर मुझे उस टाइम पे मिल गए थे। उसके उसके बाद फिर से मुझे एक और बड़ा झटका लगा 29 दिसंबर 2021 को। उस दिन मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन ऑफ हो गया था मिसलीडिंग मेटाडेटा के कारण। अब आपको काफ़ी सारे बंदों को ये चीज़ क्या करते होंगे कि आप लोग काफ़ी सारा टैक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देते होंगे, तो आपको ये गलती नहीं करना है, क्योंकि आप लोग ज़्यादा टैक्स अगर डालोगे तो यूट्यूब के नज़र में ये क्राइम है, वो मोनेटाइजेशन ऑफ कर देते। फिर मैंने क्या किया, सारा चीज़ों को मैंने एक एक करके ठीक करना शुरू किया। जितने भी डिस्क्रिप्शन के अंदर गलत टैक्स लगाए तो उन सभी टैक्स को मैंने रिमूव किया। फिर से मैंने रिक्वेस्ट भेजा तो वापस से मेरा मोनेटाइजेशन ऑन कर दिया है। लेकिन पिछले पाँच छः महीने से अगर आप लोग देखोगे, मतलब कहो अगर कि 2022 के पूरा महीने, तो यहाँ पे बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आते, पहले जैसे आया करते। फिर भी गाइस अगर आप लोग देखोगे तो मैं ऑलमोस्ट दिन में हर दिन दो वीडियोस में आपके लिए डाला करता हूँ। हाँ, आप लोग अगर व्यूज़ को देखोगे तो उतना तो व्यूज़ नहीं आता है। इसका एक बड़ा कारण ये भी है कि नोटिफिकेशन नहीं जाता। मैंने क्या किया था, एक बार तीन वीडियोस डाल दिया था एक दिन में। उसके बाद उस दिन, उसके बाद मैंने जिस दिन नेक्स्ट दिन जो वीडियो डाला था उसके अंदर मुझे नोटिफिकेशन किसी को नहीं भेजा था यूट्यूब ने। फिर क्या किया, उसके बाद जितने भी सारे वीडियोस मैं डालता गया उनमें से ज़्यादातर व्यूज़ में नोटिफिकेशन का जो व्यूज़ है वो डाउन होता गया। आपको भी अगर नोटिफिकेशन नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और चैनल को अनसब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब करके एक बार बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हो। और ये सारी बातें सुनने में आपको जितना आसान लग रहा है इतना आसान होता नहीं है। अगर आप लोग एक यूट्यूबर हो, आपके चैनल में भी कभी भी कुछ भी होता है तो आपको पता होगा कितना ज़्यादा टेंशन होता है। ऐसे में यही है मेरा पूरा यूट्यूब का जर्नी। इस बीच में मुझे एक जॉब भी मिला था डीबीओ बनने का, जो माइक्रो फाइनेंस जो बैंक होते हैं ना, घर घर जाके लोन प्रोवाइड करते हैं, उस पर मैंने जॉब करने की कोशिश की थी, जॉब मिल भी गए थे, फिर भी मैं उसको छोड़ा था बस यूट्यूब को टाइम देने के लिए। तो वो जॉब को मैंने छोड़ा। आज शायद मैंने सही किया क्योंकि आज मेरे पास एक लाख की फैमिली है, इसलिए मुझे लगता है कि मैंने सही डिसीजन लिया था। अगर आप लोग भी यूट्यूब पे आना चाहते हो तो मेरी तरह सब, सब कुछ छोड़ छाड़ के मत आओ। थोड़ा अगर आप लोग स्टेबल हो जाए यूट्यूब पे अंदर, उसके बाद ही आप लोग कुछ छोड़ के फिर यूट्यूब के अंदर आने की कोशिश करो। तो ये था मेरा पूरा यूट्यूब जर्नी, अब तक जो मैंने देखा वो मैंने आपके साथ बता दिया। अब स्टोरी बोलने का मुझे उतना अनुभव नहीं है, इसलिए हो सकता है आपको थोड़ा सा बोरिंग लगा होगा, तो बस अब सह लेना, क्योंकि एक फैमिली में काफ़ी सारे बंदे होते हैं, सबको तो सुनना ही चाहिए ना। मैं भी आपके फैमिली का हिस्सा हूँ, आप भी मेरे फैमिली का ही एक हिस्सा हो। अब मैंने जैसे शुरू में आपको बताया था मैं आपको मेरा घर दिखाने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे मैं आपको एक घर का फ़ोटो दिखाता हूँ, आखिर मैं किस घर में रहता हूँ। तो ये रहा मेरे घर का फिलहाल का परिस्थिति। मैं एक गाँव का रहने वाला हूँ, आपको तो पता है गाँव में घर ज़्यादातर ऐसे ही होते हैं, तो मेरा भी घर कुछ ऐसा ही है। इनमें से सबसे राइट वाला जो घर आप लोग देख रहे हो उस घर के अंदर मैं रहता हूँ, यही मेरा घर है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ आप लोग को ये घर कैसा लगा। और एक बार मैंने घर का वीडियोस डाला था, लेकिन क्या किया था, कोई बंदे विश्वास नहीं कर रहे थे कि ये मेरा घर है, इसलिए मैंने दो तीन घंटे के अंदर उसको डिलीट कर दिया था। तो बाकी गाइस अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिला हो तो इस वीडियो को एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ आगे रहना, ताकि मैं हम लोग इस फैमिली को और काफ़ी बड़ा बना सके, मिलियन तक पहुंचा सके। बाकी यही था आज का छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद है तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करके दोस्तों को बता देना। और अगर आप लोग कोई भी वीडियोस मेरे चैनल पे देखते हो तो वीडियो को अच्छा है ये मत बताओ, वीडियो में क्या कमी है मुझे ये बताओ, क्योंकि कमी से ही मुझे सीखने का मौका मिलता है। अच्छा ये आप बताओ ना बताओ कोई बात नहीं, लेकिन वीडियो में अगर आप लोग को कुछ भी गलत दिखता है, कुछ भी यहाँ पे अगर आप लोगों को लगता है कि ये चीज़ मैंने सही नहीं किया, वो जल्दी से ज़्यादा बताओ। बाकी यस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.